हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल Study With Tiger और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए इस बेल आइकन को दबाएं। तो आइए स्टार्ट करते हैं करंट अफेयर का नेक्स्ट सीरीज। ठीक है, आज मैं 100 प्लस क्वेश्चन पढ़ाऊंगा। ठीक है, तो आइए पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्यू एस विश्व रैंकिंग के हिसाब से छात्रों के लिए दुनिया का सबसे अच्छा शहर कौन सा है? ठीक है, तो इसमें ऑप्शन चार ऑप्शन दिए हैं, नई दिल्ली, लंदन, न्यूयॉर्क, बेंगलुरु। तो इसमें ऑप्शन क्या होगा? बेंगलुरु। ठीक है, बेंगलुरु सही है। इसके बारे में डिटेल में देखते हैं। बेंगलुरु भारत का सिलिकॉन वैली कहा जाता है। अपना ऑफिशियल लोगो लॉन्च करने वाला बेंगलोर भारत का पहला शहर है। ठीक है, वैश्विक शांति सूचकांक 2019 में भारत की क्या रैंकिंग है? 141वीं। रेटिंग एजेंसी क्रिसिल के अनुसार वित्तीय वर्ष 2019 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? तो 6.9%। ठीक है, 1927 फाउंडेड और मुंबई महाराष्ट्र इसका हेडक्वार्टर है। ठीक है, Ashu Syed MD and CEO Ashu Suresh. ठीक है, सीबीआरई के सर्वे के अनुसार दुनिया के सबसे 10 सबसे महंगे ऑफिस लोकेशन में भारत के किस शहर को शामिल किया गया है? तो कर्नाट प्लेस। ये कहाँ पे है कर्नाट प्लेस? ठीक है, ये आपका मुंबई में है। इसमें पहले स्थान पर सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट रहा, यह हांगकांग में है। पहली बार एसडीजी इंडेक्स में भारत किस स्थान पर रहा? 95। यह सर्वे एक सौ उनतीस देशों के बीच हुआ, जिसमें पहले स्थान पर डेनमार्क रहा। W E F World Economic Forum, ठीक है, के अनुसार ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2018 में भारत का क्या स्थान रहा? 108वां। इस रैंकिंग में पहले स्थान पर आइसलैंड रहा। डेमोक्रेसी इंडेक्स 2019 में भारत किस स्थान पर रहा? 41वें। पहले स्थान पर नॉर्वे रहा। वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2019 में वैश्विक रूप से कौन सा इंस्टीट्यूट पहले स्थान पर रहा? एमआईटी। भारत की तरफ से तीन यूनिवर्सिटीज शामिल हैं। आईआईटी बॉम्बे एक सौ बावनवीं रैंक, आईआईटी दिल्ली एक सौ बयासी, आईआईटी बेंगलोर एक सौ चौरासी।
वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2019 में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा? फिनलैंड। इस इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग 140वीं है। हाल ही में जारी एक्सक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स 2019 में भारत की रैंक क्या रही? सैंतालीसवीं। इस इंडेक्स स्वीडन स्वीडन जो है पहले स्थान पर रहा। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2019 में भारत का स्थान क्या था? 140वां। इस रैंकिंग में पहले स्थान पर नॉर्वे रहा। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2019 में भारत किस स्थान पर रहा? छत्तीसवें। वैश्विक जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2019 में भारत की रैंकिंग क्या थी? ग्यारहवीं। हाल ही में जारी फोर्ब्स मैगजीन के आंकड़ों के अनुसार भारत के टॉप टेन बैंक्स में कौन शीर्ष पर रहा? एचडीएफसी। स्वच्छ भारत सर्वेक्षण 2019 में कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा? इंदौर। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के पंद्रह सबसे गंदे शहरों में कौन सा शहर शीर्ष पर रहा? कानपुर। 2019 में जारी की गई वैश्विक वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2018 के अनुसार विश्व का सर्वाधिक प्रदूषित शहर कौन सा था? गुड़गांव। डब्ल्यू ई एफ द्वारा जारी वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2019 में भारत किस स्थान पर रहा? 76। वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2019 में भारत कौन से स्थान पर रहा? अस्सीवें स्थान पर। पहले स्थान पर स्विट्जरलैंड, सेकंड पे सिंगापुर, थर्ड पे यूनाइटेड स्टेट। वैश्विक भ्रष्टाचार सूचकांक 2019 में भारत का कौन सा स्थान रहा? अठहत्तरवां। इस इंडेक्स में डेनमार्क पहले स्थान पर रहा। ग्लोबल रिच लिस्ट 2019 में दुनिया के टॉप टेन अमीरों की लिस्ट में भारत के किस शख्स को शामिल किया गया? तो मुकेश अंबानी, ये रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के मालिक हैं। क्वालिटी ऑफ लिविंग रैंकिंग 2019 में कौन सा शहर रहने योग्य शहरों में पहले स्थान पर है? वियना। इस इंडेक्स में वियना लगातार तीसरी बार पहले स्थान पर रहा। नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क 2019 में भारत का कौन सा इंस्टीट्यूट पहले स्थान पर रहा? आईआईटी मद्रास।
डूइंग बिजनेस रिपोर्ट 2019 में इंडिया की रैंकिंग क्या थी? सतहत्तरवीं। 2018 में इस रैंकिंग में इंडिया 100 नंबर में था, लेकिन इस बार 23 रैंकिंग सुधार के साथ भारत सतहत्तरवें स्थान पर है। हाल ही में जारी सेफ सिटी इंडेक्स में कौन शीर्ष पर रहा? टोक्यो। यह रिपोर्ट इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी की गई थी। इसकी स्थापना 1946, मुख्यालय इसका लंदन में है। आम बजट, बजट से रिलेटेड हाल ही में पेश किया गया आम बजट किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम तैयार किया गया था। आम बजट 2019-20 के अंतर्गत वित्त मंत्री ने नारी तो नारायणी योजना लॉन्च करने का ऐलान किया। इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? नारी सशक्तिकरण। बजट 2019-20 के तहत किस वर्ष तक हर घर जल योजना को लागू करने की घोषणा की गई? 2024। वर्ष 19-20 के आम बजट के अंतर्गत पेट्रोल डीजल पर कितने प्रतिशत का सेस लगाया गया? एक परसेंट। जन धन खाते वाली महिलाएं कितने रुपए तक ओवरड्राफ्ट कर सकेंगी? पाँच हज़ार। बजट पेश करने वाली देश की पहली महिला पूर्णकालिक वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमण। निर्मला सीतारमण का निर्वाचन क्षेत्र कर्नाटक है। आम बजट 2019-20 के अनुसार भारत में निवेश बढ़ाकर कितने डॉलर ट्रिलियन के अर्थव्यवस्था बनाने का लक्ष्य रखा गया है? तो पाँच ट्रिलियन डॉलर। विदेशी विद्यार्थियों के लिए उच्च शिक्षण संस्थान उपलब्ध कराने के लिए इस आम बजट में किस योजना की घोषणा की गई? Study in India. इस आम बजट के अनुसार सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के लिए पुनर्पूंजीकरण के लिए कितने करोड़ रुपए देने की घोषणा वित्त मंत्री द्वारा की गई? सत्तर हजार करोड़। बजट 2019 में भारत में जल संरक्षण हेतु जल शक्ति मंत्रालय के अंतर्गत किस मिशन की शुरुआत की गई? जल जीवन मिशन। जल शक्ति मंत्री कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत।
निर्मला सीतारमण द्वारा दिए गए बजट भाषण के अनुसार देश में शोध को बढ़ावा देने के लिए किस संस्थान की स्थापना की जाएगी? National research foundation. वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा पेश किए गए बजट 2019 के अनुसार खिलाड़ियों को प्रोत्साहन देने के लिए खेलो इंडिया कार्यक्रम के तहत किस राष्ट्रीय बोर्ड की स्थापना की जाएगी? राष्ट्रीय खेल शिक्षा बोर्ड। खेल मंत्री कौन है? किरण रिजिजू। बजट 2019 के तहत वित्त मंत्री द्वारा किस सेक्टर के लिए नया टीवी चैनल लॉन्च करने की घोषणा की गई? तो स्टार्टअप्स। निर्मला सीतारमण द्वारा पेश की गई आर्थिक सर्वेक्षण की रिपोर्ट में भारत की जीडीपी कितनी आंकी गई है? 2018-19 के लिए 6.8 परसेंट। मोदी सरकार ने बजट 2019 में कितने लाख रुपए का घर खरीदने का पर अतिरिक्त डेढ़ लाख रुपए की छूट दी जाएगी? 45 लाख रुपए। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने घोषणा किया है कि 400 करोड़ रुपए तक के टर्नओवर वाली कंपनियों को कितने फीसदी कारपोरेट टैक्स देना होगा? 25 फीसदी। इस बार के आर्थिक सर्वेक्षण की थीम क्या थी? Shifting gear. Beti Bachao Beti Padhao का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? बलदे बादले बदलाव। बेटी आपकी धनलक्ष्मी और विजय लक्ष्मी है। स्वच्छ भारत का नाम बदलकर के क्या कर दिया गया? सुंदर भारत। एलपीजी के लिए दिए जाने वाला सब्सिडी का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? Think about the subsidy. Budget 2019 के अनुसार यदि कोई व्यक्ति बैंक से एक साल में एक करोड़ से अधिक की धनराशि निकालता है तो वह उस पर कितने प्रतिशत तक टीडीएस लगाया जाएगा? दो परसेंट। प्रस्तुत की गई रिपोर्ट में कितने प्रतिशत राजकोषीय घाटा का गया आंका गया बताइए? तीन दशमलव चार परसेंट। आर्थिक सर्वेक्षण 2019 में पेश की गई रिपोर्ट के अनुसार पवन ऊर्जा में भारत का क्या स्थान है? चौथा। बजट 2019 में प्रस्तुत किए गए एसडीजी के अनुसार कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा? केरल।
पेश की गई रिपोर्ट के अनुसार कौन सा केंद्र शासित प्रदेश पहले स्थान पर रहा? चंडीगढ़। प्रस्तुत रिपोर्ट में कितने प्रतिशत जनता को शौच मुक्त घोषित किया गया है? 93.3 परसेंट। हाल ही में मान्यवर के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? कार्तिक आर्यन। मान्यवर एक पुरुष एथनिक वियर ब्रांड है जिसकी स्थापना भारत में उद्यमी रवि मोदी ने 1999 में अपनी कंपनी वेदांत फैशन के तहत की। इसका मुख्यालय कोलकाता में स्थित है। हाल ही में भारत पे ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? सलमान खान। कुछ समय पहले ही भारत पे ने निर्बाध नेटवर्किंग और व्यापार विस्तार के लिए व्यापारियों के लिए यूपीआई बही खाता लॉन्च किया था। हाल ही में फ़ोन पे के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? आमिर खान। फ़ोन पे की स्थापना 2015, संस्थापक समीर निगम, संस्थापक और सीईओ, मुख्यालय इसका बेंगलोर और कर्नाटक। बीएसएनएल की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? Mary com. स्थापना 15 सितंबर 2000, मुख्यालय नई दिल्ली, प्रवीण कुमार पुरवार अध्यक्ष और एमडी। पूमा की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? Mary Kom. Puma founded 1948, founder Ronald, headquarter इसका कहाँ पे है? हेरोजोनर जर्मनी में है, ठीक है। एडिडास की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? हिमा दास हैं। इसके संस्थापक एडोल्फ डस्लर हैं। रीबॉक के brand ambassador Varun Dhawan, Katrina Kaif. Assam राज्य की स्पोर्ट ब्रांड एम्बेसडर कौन है? हिमा दास। हिमा दास को ढींग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है। असम राज्य की पर्यटन एम्बेसडर कौन है? प्रियंका चोपड़ा हैं। प्रियंका चोपड़ा को इस वर्ष यूनिसेफ द्वारा मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। रेड बस के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? M S Dhoni. Dream eleven के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? महेंद्र सिंह धोनी। स्थापना दो हज़ार दो हज़ार आठ, संस्थापक हर्ष जैन और भावित सेठ, मुख्यालय मुंबई। टाइटन सोनाटा के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? M S Dhoni. इस बार 15 अगस्त के मौके पर जम्मू कश्मीर के लेह में महेंद्र सिंह धोनी द्वारा भारतीय झंडा फहराया गया। इंडिगो पेंट के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? M S Dhoni.
हाल ही में हीरो मोटोकॉर्प ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? लियोनेल मेसी, ये बार्सिलोना के खिलाड़ी हैं। पंजाब नेशनल बैंक के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? विराट कोहली हैं। इसकी स्थापना 19 मई उन्नीस सौ अट्ठारह सौ चौरानवे, मुख्यालय नई दिल्ली, MD Sunil Mehta. Uber India के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? विराट कोहली हैं। इसकी स्थापना 2009 में हुई है, मुख्यालय San Francisco, California, America. American Tourister के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? विराट कोहली। इसकी स्थापना 1933 में हुई है, संस्थापक सोल कॉफलर, मुख्यालय संयुक्त राज्य अमेरिका। हाल ही में हिमालय फेस वॉश के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? दोनों कौन कौन? विराट कोहली और ऋषभ पंत। इसका मुख्यालय बेंगलोर में है। गूगल डुओ के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? विराट कोहली हैं। Google Duo is a video chat mobile app developed by Google. Taffy के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अक्षय कुमार हैं। सड़क सुरक्षा अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अक्षय कुमार। सड़क यातायात सुरक्षा, सड़क उपयोगकर्ता को मारे जाने या गंभीर रूप से घायल होने से रोकने के लिए यह पहल शुरू की गई। हाल ही में मिंत्रा ने अपना पहला ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया? विराट कोहली, अनुष्का शर्मा। फ्लिपकार्ट। स्किल इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अनुष्का शर्मा और वरुण धवन। ये 15 जुलाई 2015। विस्तारा की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? दीपिका पादुकोण। मुख्यालय इसका गुड़गांव में है। जीएसटी के ब्रांड एम्बेसडर अमिताभ बच्चन है। तो जीएसटी यह 1 जुलाई 2016 को लागू किया गया, इसलिए 1 जुलाई को जीएसटी दिवस के रूप में मनाते हैं। दरवाज़ा बंद अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अमिताभ बच्चन। 30 मई 2017 को केंद्रीय पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालय द्वारा खुले में शौच को समाप्त करने के लिए यह अभियान चालू किया गया। हेपेटाइटिस बी उन्मूलन के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अमिताभ बच्चन। डीडी किसान चैनल के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अमिताभ बच्चन। ये लॉन्च कब हुआ था? 26 मई 2015 को। हेडक्वार्टर नोएडा में है। संजय गांधी नेशनल पार्क के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? रवीना टंडन।
हाल ही में अर्बन क्लैप ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया? कृति सेनन। नोकिया की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? आलिया भट्ट। सिक्किम राज्य के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? A R Rahman. Dish TV के ब्रांड एम्बेसडर हैं रणबीर सिंह। इसका मुख्यालय कहाँ है? नोएडा, उत्तर प्रदेश। माँ अभियान की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? माधुरी दीक्षित। हाल ही में ग्रीन मणिपुर की ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाई गई हैं? वैलेंटीना एलेनगबम। अब जीआई टैग, ये बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। जीआई टैग से रिलेटेड, जीआई टैग होता क्या है? जीआई टैग यानी जियोग्राफिकल इंडेक्सन टैग। भारतीय संसद ने 1999 में रजिस्ट्रेशन एंड प्रोटेक्शन एक्ट के तहत जियोग्राफिकल इंडिकेशंस ऑफ गुड्स लागू किया था। इस आधार पर भारत के किसी भी क्षेत्र में पाए जाने वाली विशिष्ट वस्तु का कानूनी अधिकार उस राज्य को दे दिया जाता है। हाल ही में किस राज्य की प्रसिद्ध मिठाई रसगुल्ला को जीआई टैग प्रदान किया गया? उड़ीसा। यह उड़ीसा की प्रसिद्ध मिठाई है जो कि जगन्नाथ मंदिर के पास फेमस है। हाल ही में किस राज्य की कोल्हापुरी चप्पल को जीआई टैग प्रदान किया गया? तो महाराष्ट्र और कर्नाटक दोनों का। हाल ही में किस राज्य की सिरसी सुपारी को जीआई टैग प्रदान किया गया? कर्नाटक। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा और राज्यपाल वजुभाई बाला। हाल ही में किस राज्य की कुर्ग अबे अरेबिका कॉफ़ी को जीआई टैग प्रदान किया गया? तो कर्नाटक। कर्नाटक भी सबसे ज़्यादा कॉफ़ी उत्पादित होता है। वहाँ की राजधानी बेंगलोर है। हाल ही में किस राज्य की कंधमाल हल्दी को जीआई टैग प्रदान किया गया? उड़ीसा। तो ब्लैक पैगोडा है, कोणार्क का सूर्य मंदिर। हाल ही में किस राज्य के मरियूर गुड़ को जीआई टैग प्रदान किया गया? केरल। हाल ही में पश्चिम बंगाल के किस प्रोडक्ट को जीआई टैग प्रदान किया गया? रसगुल्ला को। पश्चिम बंगाल का भी रसगुल्ला। ममता बनर्जी हैं मुख्यमंत्री, राज्यपाल जगदीप धनखड़। हाल ही में कड़कनाथ मुर्गा को जीआई टैग प्रदान किया गया है। यह किस राज्य में पाया जाता है? मध्य प्रदेश।
हाल ही में बिहार के एक बहुत फेमस प्रोडक्ट को जीआई टैग प्रदान किया गया, उस प्रोडक्ट का नाम क्या है? शाही लीची। वहाँ पे लीची बहुत ज़्यादा होता है मुजफ्फरपुर में। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, राज्यपाल फागू सिंह चौहान। हाल ही में कटारनी राइस को ला टैग प्रदान किया है, यह किस राज्य में पाया जाता है? बिहार में। अभी हाल ही में चमकी बुखार बिहार में ही फैला था। हाल ही में मगही पान को जीआई टैग प्रदान किया गया है, यह किस राज्य में पाया जाता है? बिहार में मगही पान। कुछ समय पहले ही बिहार के राजगीर में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 70 फीट ऊंचे भगवान बुद्ध की प्रतिमा का अनावरण किया है। ईरोड हल्दी का संबंध किस राज्य से है? तमिलनाडु। हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने कालवी थोलिची नाम से इसका विशेष शिक्षा टीवी चैनल लॉन्च किया है। इसी वर्ष भागलपुरी जरदालू को ला टैग प्रदान किया गया है, इस यह किस राज्य में पाया जाता है? बिहार में। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही किस राज्य के डिंडीकुल ताला और कडांगी साड़ी को जीआई टैग प्रदान किया गया? तमिलनाडु के। कुछ समय पहले ही तमिलनाडु के पलानी में गुरुगन मंदिर में प्रसादम के रूप में दिए जाने वाले प्रसिद्ध पलानी पंचतीर्थम को भौगोलिक संकेत जीआई टैग प्रदान किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज ये हमने 100 महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, तो thank you my friends for watching video. जय हिंद, जय भारत।